हेलो स्टूडेंट्स, मैं मनोज शर्मा जनक सिंह चौहान के साथ MJ CLASSES में MISSION 100 जो सीरीज चल रही है उसके तहत अब तक हमने क्वेश्चन आंसर्स और उसका सॉल्यूशन देखा, बट अब हम केवल क्वेश्चन ही देखेंगे क्योंकि अब हमारे पास इतना टाइम नहीं है। 15 दिन बचे हैं और 15 दिन के अंदर और टॉपिक्स भी कवर करने हैं, इसलिए इस वीडियो में ओनली क्वेश्चंस। हाँ, वीडियो को पॉज करके आप इसके आंसर्स देख सकते हैं, लेकिन हिंदी सॉल्यूशन उसका आपको नहीं मिलेगा, उसके लिए बहुत बहुत सॉरी। लेकिन और टॉपिक्स क्लियर करने के लिए ये कदम उठाना पड़ रहा है। चलिए देखते हैं, हम the tiger king से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, how is the tiger king, how does he get the name. Tiger king कौन है और ये नाम उसको किस तरह से मिल पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी का important, what did the royal infant grow up to be. Royal infant जो प्रिंस था वो किस तरह से बड़ा हुआ। क्वेश्चन नंबर 3 है, what prediction was made at the tiger king's birth. Tiger king का जन्म जब हुआ तो क्या भविष्यवाणी की गई। प्रेडिक्शन है ना, भविष्यवाणी हुई या की गई ज्योतिषों के, ज्योतिषाचार्यों के द्वारा। या फिर what led the Maharaja to start out on tiger hunt, कि वो क्या घटना घटित हुई, लेड यानी नेतृत्व किया, तो उस किस घटना ने नेतृत्व किया महाराजा का स्टार्ट आउट शुरू करने के लिए टाइगर हंट यानी बाघों का शिकार करने के लिए किस घटना ने या कौन सी बात थी जिससे महाराजा इन महाराजा ने ये काम शुरू किया। क्वेश्चन नंबर 4 है, what warning did the astrologers give the tiger king when he killed the first tiger. Astrologers जो थे, ज्योतिषाचार्य जो थे, उन्होंने क्या सलाह दी, क्या चेतावनी दी जब राजा ने पहला बाघ मारा। Did he prediction of the astrologer come to be true, क्या वो जो ज्योतिषाचार्य ने प्रेडिक्शन की थी, भविष्यवाणी की थी, क्या वो सच हुई? या फिर what was the astrologers reaction to see the first tiger killed by the Maharaja, कि क्या स्थिति थी एस्ट्रोलॉजर्स की जब उन्होंने देखा कि पहला टाइगर महाराजा द्वारा मार दिया गया था। पहला टाइगर मारे जाने पर एस्ट्रोलॉजर्स भविष्यवाणी कर्ताओं की क्या स्थिति थी। क्वेश्चन नंबर 5 है, what will the Maharaja do to find the required number of tigers to kill. महाराज क्या करेंगे टू फाइंड प्राप्त करने के लिए रिक्वायर्ड यानी उचित नंबर ऑफ टाइगर्स यानी टाइगर्स की संख्याओं को मारने के लिए, यानी प्रॉपर संख्या में टाइगर्स को मारने के लिए महाराजा क्या करेंगे। Question number 6, what was the Diwan's tiger like, कि दीवान का जो बाघ था वो किस प्रकार का था। How did he take it into the forest, और जंगल में इस बाघ को किस प्रकार से लेकर आया गया था, क्या क्या समस्याएं हुई थी, या यूं हम कहें कि दीवान ने टाइगर की व्यवस्था कैसे की और उसको जंगल में किस प्रकार लाया गया। क्वेश्चन नंबर 7 है, what happened to the tiger provided by the Diwan Sahab, यानी उस टाइगर के साथ क्या हुआ जो टाइगर दीवान साहब के द्वारा लाया गया था। महाराजा ने हंटर हंटिंग की, शिकार किया, तो उसके साथ क्या घटना घटित हुई उस टाइगर के साथ जो दीवान साहब के द्वारा पहुंचाया गया था। क्वेश्चन नंबर एट है, how did the tiger king celebrate his victory over the killing of the hundred tiger? Tiger king ने किस प्रकार का जश्न मनाया जब एज ए विक्ट्री, जैसे कि वो जीत गया हो, over the killing of hundred tiger, जब उसने सौ नंबर का बाघ मार लिया था, यानी उसे लगा था कि वो सौ नंबर का बाघ मार चुका है, तो उस अवसर पर उसने क्या किया था। क्वेश्चन नंबर नौ है, how did the hundred tiger take its revenge upon the tiger king? सौवें नंबर का जो बाघ था उसने किस प्रकार अपना बदला बाघ राजा से लिया। पूरी की पूरी स्टोरी लिखनी पड़ेगी, किस तरह से अपना बदला पूरा किया। क्वेश्चन नंबर टेन है, did the tiger king shoot the hundred tiger? क्या बाघ राजा ने सौवें बाघ को मार दिया था? Give reasons for your answers. अगर हाँ तो अपने जो उत्तर है उसमें कारण लिखें, और नहीं तो क्यों नहीं, उसके कारण भी इसमें हमें लिखना है। इस तरह से इस लेसन से ये क्वेश्चंस थे इंपॉर्टेंट शॉर्ट आंसर्स के लिए। अब नेक्स्ट लेसन देखते हैं। Who was doctor Sadao, where was he, where was his house? कि डॉक्टर सदाओ कौन था और उसका घर कहाँ था। क्वेश्चन नंबर टू है, what will doctor Sadao and his wife do with the man? Doctor Sadao और उसकी वाइफ उस व्यक्ति के साथ क्या करने वाले हैं या क्या करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है इसमें से ही, what will doctor Sadao do to get rid of the man? Get rid of का मतलब छुटकारा पाना, तो डॉक्टर सदाओ क्या करेंगे जिससे कि उस व्यक्ति से छुटकारा पा लिया जाए। Question number four, why did servants leave doctor Sadao's house? जो नौकर हैं वो डॉक्टर सदाओ का घर क्यों छोड़ दिया। इसी क्वेश्चन को हम इस तरह भी पूछ सकते हैं कि how did the gardener react when doctor Sadao told him about the wounded American soldier? Gardener यानी माली, बगीचे की देखरेख करने वाले ने क्या रिएक्शन किया है। When doctor Sadao told him, जब डॉक्टर सदाओ ने बताया उस घायल अमेरिकन सोल्जर के बारे में, तो उसका क्या जवाब मिला या उसका क्या रिएक्शन था। क्वेश्चन नंबर फाइव है इस लेसन का, justify the title of the story the enemy. Justify यानी सिद्ध करो कि जो टाइटल है, शीर्षक है इस, इस कहानी का द एनिमी का, वो किस तरह से बिल्कुल उचित है, इस बात को सिद्ध करो। और ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट नहीं ये तो वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है इस पूरे लेसन का। नेक्स्ट लेसन का क्वेश्चन देखते हैं हम, on the face of it. पहला क्वेश्चन है, who is mister Lamb, how does Terry get into his garden? Mister Lamb कौन है, how does Terry get into his garden, और डेरी किस तरह से उनके गार्डन में घुस आता है। क्वेश्चन नंबर टू है do you think all this will change Derry's attitude towards Mister Lamb? क्या आप ऐसा सोचते हैं कि ऑल दिस, कि ये सब जो भी डेरी ने किया, क्या ये सभी चीज़ें डेरी के एटीट्यूड यानी दृष्टिकोण को बदल पाएंगी मिस्टर लैम्ब के प्रति? नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, why and how did Derry enter Mister Lamb's garden? क्यों और कैसे जो डेरी था वो लैम्ब के गार्डन में घुस गया? क्वेश्चन नंबर फोर है, the gate is always open, कि गेट क्या है, हमेशा ही खुला रहता है। द लाइन इज ऑफन, ये ऑफ्ट नहीं ऑफन रिपीटेड इन प्ले, ये लाइन बार बार इस प्ले के अंदर, इस ड्रामे के अंदर, कहानी के अंदर रिपीट की गई है। व्हाट डज इट सिग्निफाई, और ये लाइन किस चीज़ को सिद्ध करती है, क्या बताती है? या फिर इस क्वेश्चन को इस तरह कह सकते हैं, why does Mister Lamb leave his gate always open, क्यों मिस्टर लैम्ब अपने जो गेट था उसका गार्डन का उसको हमेशा ही खुला छोड़ देते हैं? तो आंसर अपनी पासबुक या फिर ग्रामर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did Derry come into Mister Lamb's garden? Derry Mister Lamb's के गार्डन में क्यों आया? वाई वाज ही स्टार्टल्ड, वो क्यों चौंका हुआ था, क्यों स्पेशल चीज़ें लगी हुई थी उसको, या उसको सरप्राइज क्यों हुआ? क्वेश्चन नंबर सिक्स है, according to Derry what do people think and say about him? कि डेरी के अकॉर्डिंग लोग क्या सोचते थे उसके बारे में और उसके बारे में क्या कहते थे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, why does Mister Lamb have a tin leg? Mister Lamb के एक धातु की टांग क्यों लगी हुई थी? नेक्स्ट है, why does Derry's mother warn him not to go to meet Mister Lamb? और क्यों डेरीज मदर यानी डेरी की माँ उसको चेतावनी क्यों देती है, यानी डेरी को not to go Mister Lamb, यानी मिस्टर लैम्ब से नहीं मिलने की चेतावनी क्यों देती है? क्वेश्चन नंबर नाइन है, why doesn't Derry say to help Mister Lamb to get crab apples? Derry है वो क्यों नहीं कहता है सहायता करने के लिए मिस्टर लैम्ब को to get crab apples? Crab apple एक क्रैब एप्पल एक किस्म है एप्पल्स की, तो इन एप्पल्स को या ऐसे सेब तोड़ने में मदद करने के लिए वो क्यों नहीं कहता है? तो उसका कारण इस क्वेश्चन के आंसर में हमें लिखना है। क्वेश्चन नंबर टेन है, why does Derry go back to Mister Lamb? Derry वापस मिस्टर लैम्ब के पास क्यों जाता है? Question number eleven, how do we know that Mister Lamb had left an impact on Derry? हम कैसे जान पाते हैं इस बात को कि मिस्टर लैम्ब ने डेरी के ऊपर बहुत बड़ा प्रभाव छोड़ा था, लेफ्ट ने छोड़ा था और इम्पैक्ट ने प्रभाव, तो उसके ऊपर एक प्रभाव छोड़ा था, हम किस बात से जान पाते हैं? इसके बाद हम नेक्स्ट लेसन के क्वेश्चंस देखते हैं, short answer questions. Question number एक है, how did the narrator find her new place? लेखक यानी जो कहानीकार है, इस लेसन को लिखने वाला है, वो अपने नए स्थान को किस तरह का पाता है, यानी कैसा वो स्थान लगता है। क्वेश्चन नंबर दो है, what did the what did she notice about the Indian girls in the school. वो क्या देखता है भारतीय लड़कियों में इन द स्कूल, यानी स्कूल के अंदर वो कैसा पाता है लड़कियों को। लेखक मीन्स लेखक लड़कियों का पहनावा किस तरह का देखता है भारतीय लड़कियों का। क्वेश्चन नंबर थ्री है why did she feel uncomfortable in the dining room. यानी जो लेखिका है वो खाने के का जो कमरा था उसके अंदर अनकंफर्टेबल, उसे बहुत ही बेकार महसूस क्यों हुआ, यानी ऐसी कौन कौन सी घटनाएं घटी या उसने ऐसा क्या देखा जिसकी वजह से उसे थोड़ा अनकंफर्ट फील हुआ। क्वेश्चन नंबर फोर है why was Jit Kalasa terrified when Ju Devin told her that her hair would be cut short. Jit Kalasa क्यों टेरिफाइड हो गई, क्यों डर गई जब उसे जू देविन ने बताया कि जल्दी ही उसके बाल काट दिए जाएंगे। या फिर इसी क्वेश्चन को हम इस तरह कह सकते हैं कि why was Jit Kalasa object, या ऑब्जेक्ट का मतलब होगा विरोध, कि उसने विरोध क्यों किया, या ऑब्जेक्शन का मतलब होगा नहीं कि ऑब्जेक्ट कोई कर्म है। To the cutting of hair long heavy hair, उसके भारी भरकम और बड़े बालों को काटने से उसने विरोध क्यों किया। What made the narrator develop, double up है ना हड़बड़ाना, एंड श्रीक यानी चीखना, विद लाफ्टर यानी हंसी के साथ। यानी वो घटना क्या थी जिससे जो लेखिका थी वो हड़बड़ा गई और जोर से चीखें, या हम सिंपल भाषा में अगर देखें तो वो कौन सी घटना थी जिसको देखकर जो लेखिका थी बहुत तेज हंसी या उसे बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है why did narrator feel terribly sad and provoked. लेखिका क्यों बहुत बुरी तरह से महसूस करती है उदास, यानी बहुत ज़्यादा उदास क्यों जाती है, एंड प्रोवोक्ड और गुस्सा, प्रोवोक्ड यानी गुस्सा क्यों होती है, ऐसी कौन सी घटना वो देखती है जिसके कारण उसे बहुत तेज़ गुस्सा भी आता है और उदास भी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है seven, what did Annan say about his community to the narrator. Annan नाम का जो व्यक्ति है वो अपनी कम्युनिटी यानी हम अपने आसपास के लोग, अपने समाज के बारे में लेखिका को क्या बताता है या क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर एट है what did Jit Kalasa da do save her her from being cut. कि जितकलासा ने क्या किया सेव यानी बचाने के लिए अपने बालों को कटने से, यानी अपने बालों को कटने से बचाने के लिए उसने क्या क्या किया। वो चिल्लाए होगी, वो उसने विरोध किया होगा, वॉट एवर जो भी किया उसने, हमें इस आंसर लिखना है। नेक्स्ट इसी क्वेश्चन को हम इस तरह भी कह सकते हैं कि how did Jitkalasa try to prevent the shingling of her hair. Jitkalasa ने अपने बालों की कटाई रोकने के लिए क्या क्या किया, प्रिवेंट है ना विरोध करना है, किस तरह से उसने विरोध किया, क्या क्या कोशिशें की, वो सब हमें इसमें लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है how did Annan try to enlighten Bama about overcoming her caste stigma. Annan किस प्रकार से कोशिश करता है बामा को प्रकाश में लाने के लिए, एनलाइटन यानी उसको बताता है, उसके जो आत्मा में प्रकाश डालता है, अबाउट एवर कमिंग हमेशा रहने वाले हर कास्ट स्टिग्मा, उसकी जाति का जो कलंक, स्टिग्मा यानी कलंक, तो उसकी जो जाति का कलंक है उसको बताने के लिए वो क्या क्या बातें बताता है। या फिर what was Anna influence in Bama's life, Anna का प्रभाव क्या रहता है बामा की ज़िंदगी में, यानी वो ऐसी कौन सी बातें बताता है कि जिसकी वजह से वो अपनी जाति के कलंक को दूर कर सकते हैं और समाज के अंदर इज्जत और प्रॉस्पेरिटी पा सकते हैं। When did Bama first come to know, come to know जानना या पता चलना, of the social discrimination, discrimination पक्षपात faced by the people by her community, यानी बामा को पहली बार कब पता चला उसकी सामाजिक पक्षपात के बारे में उसके लोगों के द्वारा, यानी ऐसी कौन सी घटना थी जिसको देखकर बामा ने ये समझा कि उसके लोग, उसके लोगों के साथ या उसके समाज के लोगों के साथ बहुत ज़्यादा पक्षपात होता है।